आप सब लोगों को अंतर्राष्ट्रीय Mahila diwas की हार्दिक शुभकामनाएं। और Mahila diwas पर शुभकामना देने का मतलब है कि सिर्फ शुभकामना देना भर ही तो नहीं है। मैं आप सब महिलाओं से ये कहना चाहूँगा कि आप सब लोगों को बेहतर होना है, आप सब लोगों को मजबूत होना है, आप लोगों को सब समाज में नए आदर्श प्रस्तुत करने हैं, नया उदाहरण देना है, लोगों को नई राह दिखाना है, एक नया समाज बनाना है जिसमें महिलाएं पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर के ही नहीं चल रही हैं, कई बार वो पुरुषों को राह भी दिखा रही हैं। इतनी मजबूत होने वाली हैं आने वाले समय में महिलाएं। और इसके लिए महिलाओं का परंपरागत रूढ़ियों को, बंधनों को तोड़ना बहुत ही ज़रूरी है। और ये काम धीरे धीरे ही होगा, बिल्कुल एक झटके में तो हो नहीं सकता, क्योंकि हमारे समाज में बहुत सारी बंदिशें रही हैं। महिलाओं को अक्सर घर के अंदर में, पर्दे के अंदर में रहने को कहा जाता है, कहा जाता रहा है। अब जाकर के धीरे धीरे महिलाएं खुद भी जागरूक हो रही हैं, उनमें खुद भी इतना बुद्धि विवेक जग रहा है और वो पढ़ने लिखने के क्षेत्र में, राजनीति के क्षेत्र में, या ऐसा कहें कि ज़िंदगी की हर विधा में अपने आप को साबित करने के लिए आगे बढ़ रही हैं। तो इसी संदर्भ में मुझे आ, क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स की किताब में, सीबीएसई बोर्ड की किताब है क्षितिज भाग दो। तो अभी अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक लेक्चर रिकॉर्ड किया था, एक कविता थी कवि ऋतुराज जी की कन्यादान। तो उसी से मिलती जुलती भावनाओं के साथ ही उसी चैप्टर में मुझे एक छोटी सी कविता मिली है और मैं चाहता हूं कि इसे आप सब सुनें अंतर्राष्ट्रीय Mahila diwas पर, क्योंकि इसमें भी महिलाओं के आत्मसम्मान और महिलाओं के मजबूत होने की बात कही गई है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस कविता को एक महिला की आवाज़ में ही रिकॉर्ड करूं, और वो महिला जो मेरी जीवन संगिनी रही हैं, तो मैं चाहता हूं कि आप ये कविता सस्वर उन्हीं की आवाज़ में सुनें। इसका शीर्षक है main lautungi nahin, और यह एक अफगानी कवयित्री की कविता है जिनका नाम है मीना किश्वर कमाल। तो अब आप आ, मेरी श्रीमती Hanslata जी की आवाज़ में सुनेंगे। ये एक छोटी सी कविता, कविता का अंश है main lautungi nahin.
main lautungi nahin. मैं एक जगी हुई स्त्री हूँ। मैंने अपनी राह देख ली है, अब main lautungi nahin. मैंने ज्ञान के बंद दरवाजे खोल दिए हैं, सोने के गहने तोड़कर फेंक दिए हैं। भाइयों, मैं अब वह नहीं हूँ जो पहले थी। मैं एक जगी हुई स्त्री हूँ। मैंने अपनी राह देख ली है, अब main lautungi nahin.
तो कैसी लगी ये कविता? मुझे लगा कि Mahila diwas पर आप सब लोगों को शुभकामना, शुभकामनाएं देने के साथ साथ में अगर मैं सच में एक अच्छी सी बात, एक अच्छी सी प्रेरक कविता, कुछ पंक्तियां आपके मन में पहुंचा पाऊंगा तो मुझे बड़ी खुशी होगी। क्योंकि अब Mahila diwas सेलिब्रेट करने का मतलब सिर्फ यही तो नहीं है ना कि उसके बारे में छोटे बड़े नारे पढ़ना, अखबार में बड़े बड़े एडवर्टाइज का छपना, भाषणबाजी होना। बात होनी चाहिए आदर्शों को जीने की, आदर्शों को उदाहरण के तौर पर प्रस्तुत करने की। और मुझे ये कविता बड़ी अच्छी कविता लगी और इसमें बहुत ही कम शब्दों में ये पूरी की पूरी और बहुत बड़ी बात पुरजोर अंदाज में कही गई है। इसीलिए मैंने इसे चुना कि एक महिला के स्वर में ही और अपनी श्रीमती जी के स्वर में मैंने ये कविता आपको सुनाने की कोशिश की है। आगे चल कर के मैं इस कविता का पूरा का पूरा हिस्सा, ये एक बड़ी सी कविता होनी चाहिए, वो मैं ढूंढूंगा और फिर से इनकी आवाज़ में रिकॉर्ड कर यूट्यूब चैनल पर अपलोड करूंगा और आप सब लोगों को सुनाने की कोशिश करूंगा। और आपसे आखिर में मेरा बस यही आग्रह है कि आप इस कविता के सिर्फ स्वरों पर न जाएं, सिर्फ आवाज़ पर न जाएं, सिर्फ शब्दों पर नहीं जाएं। आपको स्त्री के मनोभावना को समझना है जो इन शब्दों में छिपा हुआ है और जो अभी-अभी सस्वर पाठ करके आपको सुनाया गया है, जिसमें ये कहा गया था कि अब मैं लौटूंगी नहीं, अब मैं पीछे नहीं लौटूंगी, अब मैं जीवन में आगे ही बढ़ूंगी और आगे ही बढ़ती जाऊंगी। और आखिर में आप सब लोगों को एक बार फिर से Mahila diwas की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं अपनी पति श्रीमती Hanslata जी को इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद भी दूंगा और उन्हें भी कहूंगा कि आपको भी Mahila diwas की हार्दिक शुभकामनाएं। और आप सब महिलाएं दिनों दिन भविष्य में आगे बढ़ें, सबल हों, मजबूत बनें और एक मजबूत, एक स्वस्थ समाज का निर्माण करने में अपना पूरा पूरा योगदान दें। Happy women's day. Thank you.